Hello everyone, welcome to ixamBee। मेरा नाम है अश्विनी पुंडीर और स्वागत है आपका हमारे इस SSCBee YouTube channel पर। CSIR ASO ASO के लिए लेटेस्ट अपडेट्स आ चुकी हैं। एग्जाम कैसे होगा, किस तरह से होगा, एक ही डेट पर होगा, सीपीटी में क्या आएगा, पूरा पैटर्न जो है वो आ चुका है। उसके लिए मैंने एक अभी थोड़ी देर पहले एक वीडियो बनाया था, आप जाके उसको एक बार चेक कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर ये देख रहे हैं कि ये पीछे क्या है, ये कमेंट्स मैं यहाँ पर क्यों लेकर आया हूँ। तो ये सारे वो कमेंट्स है, मैंने कुछ थोड़ा टाइम निकाला और मैंने कुछ कमेंट्स जो है वो निकाले जो स्टूडेंट्स के लिए काफी ना बहुत टाइम से उनके डाउट थे। बेसिकली टाइपिंग का, सीपीटी का, पेपर ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा, इसमें टाइपिंग स्पीड टेस्ट नहीं है क्या, ऑनलाइन ऑफलाइन, सीपीटी में टाइपिंग होगी, सीपीटी में एमक्यू टेस्ट होगा, सीपीटी में टाइपिंग करनी है, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव होगा या पेन पेपर मोड होगा। तो इन सारे सवालों का जवाब मैं आपके ऑलरेडी, मतलब मैं, मैंने एक ये वीडियो बनाया था, है ना, आपने अगर देखा हो, मैं इसमें ऑलरेडी इन सारी चीजों का जवाब दे चुका था और वही चीज जो है आपके उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो आज CSIR ने जारी किया है उसमें वही चीज है। ये बातें मैं आपको ऑलरेडी 10 दिन पहले, 15 दिन पहले बता चुका था और मैं बार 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 बताते आ रहा हूं कि कंफ्यूजन के रिगार्डिंग, सीपीटी के रिगार्डिंग मैं सब कुछ आपको यहां पर जो बता चुका हूं और वही चीज आखिरकार आपके सीपीटी में आने वाली है। अब वो क्या है, इस तरह से एक नोटिस आया था, मैंने इसको यहाँ पर काट काट कर लगाया है अलग अलग स्लाइड्स में। उसका जो फुल नोटिफिकेशन है वो आपको हमारे, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वहां पर आपको वो मिल जाएगा, जो पूरा वो पीडीएफ जो है CSIR ने जारी किया है, ठीक है। एसए के रिगार्डिंग, पेपर 3 के रिगार्डिंग विक्रम सर वीडियो बना चुके हैं, आप उसको देख लीजिए। यहां पर हम बात करेंगे सीपीटी के बारे में कि सीपीटी में आखिर होने क्या वाला है। टाइपिंग टेस्ट के लिए मैं आपके लिए बार बार चीजें बता चुका हूं। टाइपिंग टेस्ट एक अलग चीज होती है, स्पीड टाइपिंग एक अलग चीज होती है, उसको मैं फिर से क्लियर कर रहा हूं। मैं नहीं समझ पा रहा हूं कि बार बार आ, देखो ना, एक बार तो मतलब मैं, मैं चाहता हूं कि अपना वीडियो को पूरी देखो। आप वीडियो को पूरी नहीं देखोगे, आराम से नहीं देखोगे, आपको समझ में क्या आएगा। एक वीडियो में मैं बता चुका हूं कि, कि टाइपिंग में क्या आएगा, एंड में कमेंट है कि टाइपिंग में ये आएगा। भाई एक बार देखो वीडियो को ना, मतलब यूट्यूब है, चीजें आपको फ्री में मिल रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी वहां पर चीजें आप करते हो। एक बार आराम से देखो उसको, वीडियो को पूरी देख लो, चाहे 1.5 या 2 में करके देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट उसको पूरा देख लो, समझ लो कि सामने वाला क्या बोल रहा है, कैसे बोल रहा है, then आप कमेंट पर जाइए, ठीक है। भाई कमेंट करना आपका अधिकार है, कमेंट आप जरूर करो, लेकिन जो वीडियो में बताया है, मैंने बताया कि सीपीटी में टाइपिंग नहीं होगी और वहां पे लिखा कमेंट किया है सर टाइपिंग होगी क्या, तो क्या वो सेंस बनाता है? नहीं ना, ठीक है। तो थोड़ा उसको देखो। बाकी आप देख चुके हैं, ये आपका जो सीपीटी का एग्जाम है ये उसी दिन 3 से लेकर 4 तक होगा, 1:30 बजे आपकी रिपोर्टिंग है, रिपोर्टिंग है सेम सेंटर पर एएसओ के लिए, ठीक है। ये बात क्लियर है, नहीं है तो यहां पर इन्होंने बता दी। अब पेपर जो है आपका वो पेन पेपर बेस्ड होगा, ये मैंने आपको बताया था, पहले ही बताया था कि पेपर आपका 99% चांसेस है कि pen paper based, pen paper based ही होगा, ऑनलाइन आपका एग्जाम जो है नहीं होगा, तो उसके लिए आप तैयारी जो है कर सकते हो, ठीक है। तो ये वाला इशू जो है रिजॉल्व हो गया पेन पेपर का। चलो अब सीपीटी की बात करते हैं। ये जो, ये जो सेम स्लाइड सेम कटिंग आपकी उसमें है जो आपको नोटिफिकेशन आया था कि सीपीटी जो है वो जज करेगा आपकी प्रोफिशिएंसी, कि आप प्रोफिशिएंट हो एमएस वर्ड चलाने में, एक्सेल चलाने में, पावर पॉइंट चलाने में, है ना, ये उसके लिए है, ठीक। अब इन्होंने सैंपल दिए हैं, देखो एमएस वर्ड में आपसे क्या पूछेगा, टाइपिंग ऑफ अ पैसेज 200 से 250 words, proficiency in other word processing exercise which are required in the normal day to day functioning of an office. आपको एक पैसेज दिया जाएगा, मेरी बात ध्यान सुनना, आपको एक पैसेज दिया जाएगा 250 वर्ड मैक्सिमम, दो पैराग्राफ आप मानिए मैक्स टू मैक्स, वो सेम फॉर्मेट आपको कॉपी करना होगा, वो सेम फॉर्मेट आपको कॉपी करना होगा। इटैलिक कहां है, बोल्ड कहां है, अंडरलाइन कहां है, फॉन्ट क्या है, वो एग्जैक्ट आपको कॉपी करना है। इस तरह से आपकी टाइपिंग का टेस्ट होगा, स्पीड टाइपिंग नहीं होगी, समझ गए? मतलब आपको कंप्यूटर चलाना आता है। ये आपका वर्ड में पूछा गया है 40 नंबर का। एक्सेल में आपसे क्या है, आपको एक शीट दी जाएगी, वैसी शीट आपको बनानी है और उसके अंदर जो एक्सरसाइज है वो आपको पूछी गई है, वो आपको उस तरह, उसी तरह से आपको मैनेज करनी है। क्लियर? तीसरा है Microsoft PowerPoint topic preparation of PowerPoint presentation and related exercise. आपको एक पावर पॉइंट बनाने के लिए दी जाएगी और वही नॉर्मल फंक्शन जो होती है। ये सारी बातें मैं आपको वीडियोस में बता चुका हूं ऑलरेडी, वही चीज आपके एग्जाम में आ रही है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं सारी चीजें, ठीक है। ये सब आने से पहले 40 30 30 100 नंबर का आपका ये पेपर है और ये आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। ये पेपर जब आपका हो जाएगा, कैंडिडेट का जो काम है वो अपलोड होगा एक जगह पर, उसका प्रिंट आउट भी लिया जाएगा, ठीक है। वो जहां अपलोड करना है उसको अपलोड कर देंगे, जो आपका काम है उसका प्रिंट आउट भी लेंगे कैंडिडेट को, फिर उसके बाद उस पर नेम, रोल नंबर उस पर आपको लिखना है और उसको आपको इन्विजिलेटर को हैंड ओवर कर देना है। ये उसमें आपके पे, पे, पेपर में होगा। इवैल्यूएशन जो है वो आपकी सॉफ्ट कॉपी अपलोड हुई है और जो आपने आपको जो प्रिंट आउट निकला है उनके बेस पर आपका इवैल्यूएशन होगा। ये पूरा प्रोसेस आपका जो है वो चलने वाला है यहाँ पर, ठीक है। तो आपको पैसेज भी दिया जा सक-, जा सकता है वहां पर, पैसेज तो आपको आना ही आना 250 वर्ड का, तो प्रैक्टिस करनी स्टार्ट कर दो किस चीज की, कि फॉन्ट्स आपके कहां पर होते हैं, ठीक है, फॉन्ट्स किस तरह से होते हैं, साइज क्या होना चाहिए, गैप कितना रखना है, अलाइनमेंट क्या रहेगा, इंडेंटिंग होगी नहीं होगी, हेडर क्या होगा, फुटर क्या होगा, इन चीजों की प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो। टाइपिंग की प्रैक्टिस नहीं करनी है कि स्पीड बढ़ानी है, स्पीड नहीं चाहिए, पेशेंस चाहिए, स्किल्स चाहिए, यहाँ पर स्पीड नहीं चाहिए होगी, ठीक है। मैं फिर से आपको बता रहा हूं, ये आपका पूरा पैटर्न है इन चीजों का, इसको आप देखो, इसको आप समझो, ऐसे ही आपका एग्जाम होने वाला है, ये बातें आपको ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। और आपको पेपर थ्री की अगर प्रिपरेशन करनी है, डिस्क्रिप्टिव की, सीपीटी की, तो उसके रिगार्डिंग हमारे लिए कोर्स है, मैं आपको हर वीडियो में बताता हूं, उसका ये नंबर है, आप जाके डायरेक्टली उस कोर्स में खुद को एनरोल कर सकते हैं। तो ये चीजें हैं, ये मैं बार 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 आपको बता रहा हूं ताकि आप दिक्कत ना करो, आपको दिक्कत ना हो, आप एग्जाम में अच्छे से स्कोर कर पाओ, आपको चीजें क्लियर हो। सीपीटी क्वालिफाई करना बहुत मुश्किल नहीं है, आप इसको आराम से क्वालिफाई कर सकते हो। मैं यहाँ पर भी आपके लिए सेशन लेकर आऊंगा, गाइडेंस सेशन, आप अगर चाहते हैं तो कमेंट करो। बाकी पुरानी वीडियोस भी देखो, वहीं मैंने आपको बहुत सारी चीजें जो है वो समझा दी गई हैं। तो अब, अब आई होप सीपीटी आपका क्लियर है कि सीपीटी में क्या होगी, चीजें कैसे होंगी, ठीक है। और बाकी कोई भी प्रॉब्लम हो, परेशानी हो, दिक्कत हो, अच्छी बात हो, कुछ भी हो, अपनी चीजों को आप कमेंट में लिखो, लेकिन वीडियो को देखकर लिखना, ठीक है ना। वीडियो में जो मैंने बताई है वही बात रिपीट मत, मत किया करो, कुछ फायदा नहीं है उन चीजों का। अगर आप नई बात लिखोगे तो मैं वहां पर रिप्लाई भी करूंगा, और आपने देखा है मैं रिप्लाई करता भी हूं अपनी वीडियोस में, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में, बस अपना ध्यान रखो, अच्छे से पढ़ाई करो, तैयारी में लग जाओ। अभी चार तारीख को आपके एडमिट कार्ड आने स्टार्ट हो जाएंगे, बाकी अपना पढ़ो अच्छे से, ठीक है। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में विद ixamBee you can you can prepare fifty percent faster and thank you so much, have a good day, thank you.